लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1Indialive को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।
Your majesty, excellencies, नमस्कार। इस साल भी हम अपनी पारंपरिक फैमिली फोटो तो नहीं ले पाए, किंतु वर्चुअल रूप में ही सही हमने ASEAN-India Summit की परंपरा को बरकरार रखा है। मैं his majesty Brunei के सुल्तान का 2021 में ASEAN की सफल अध्यक्षता के लिए अभिनंदन करता हूं। Your majesty, excellencies, कोविड-19 महामारी के कारण हम सभी को अनेक चुनौतियों से जूझना पड़ा, लेकिन यह चुनौतीपूर्ण समय भारत ASEAN मित्रता की कसौटी भी रहा। कोविड के काल में हमारा आपसी सहयोग, आपसी संवेदना भविष्य में हमारे संबंधों का बल देते रहेंगे। हमारे लोगों के बीच सद्भावना का आधार रहेंगे। इतिहास गवाह है कि भारत और ASEAN के बीच हजारों साल से जीवंत संबंध रहे हैं। इनकी झलक हमारे साझा मूल्य, परंपराएं, भाषाएं, ग्रंथ, वास्तुकला, संस्कृति, खानपान हर जगह पे दिखते हैं। और इसलिए ASEAN की यूनिटी और सेंट्रलिटी भारत के लिए सदैव एक महत्वपूर्ण प्राथमिकता रही है। ASEAN की यह विशेष भूमिका भारत की एक्ट ईस्ट पॉलिसी, जो हमारी security and growth for all in the region यानी सागर नीति में निहित है, भारत के इंडो पैसिफिक ओशन इनिशिएटिव और ASEAN के outlook for the Indo Pacific, Indo Pacific क्षेत्र में हमारे साझा विजन और आपसी सहयोग का ढांचा है।
Your majesty, excellency, वर्ष 2022 में हमारी पार्टनरशिप के 30 वर्ष पूरे होंगे। भारत भी अपनी आजादी के 75 वर्ष पूरे करेगा। मुझे बहुत हर्ष है कि इस महत्वपूर्ण पड़ाव को हम ASEAN भारत मित्रता वर्ष के रूप में मनाएंगे। भारत आगामी अध्यक्ष कंबोडिया और हमारे कंट्री को कोऑर्डिनेटर सिंगापुर के साथ मिलकर आपसी संबंधों को और गहन बनाने के लिए प्रतिबद्ध है।